फुल एपिसोर की है खोज, तो सिर्फ पॉकेट एफम करो डाउनलोड, लिंक के लिए करें डिस्रिप्शन पे क्लिक कोयल को कुछ हो गया है, और कहते ही उसने अपनी गर्दन नीचे चुका ली, बाकी तीनों लोग घबराई हुई नजरों से उसे देख रहे थे, पर हुआ क्या भाई, कोयल ठीक है, लकी ने उसके पास लगी कुरसी पर बैठते हुए कहा, जिस हसाब से अमित की शकल वो देख रहा था, लकी समझ गया था कि मामला इतना सीथा नहीं था, जितना बाकी लोग समझ रहे थे, अमित वैसे भी छोटी मोटी चीज़ों से घबरा जाने वालों में से नहीं था, तुम्हें मालूम है कल जब कोयल बिना लंज की ही उठकर चली गई थी, तो वो उस लड़के से टकरा गई थी, याद है, फिर उन दोनों के बीच कहा सुनी हो गई, और फिर हम लोग बीच में ही कूद गए थे, बाद में कोयल ने वहां से निकल कर पुलिस में उसके शिकायद भी कर दी थी, लेकिन मुझे आज मालूम पड़ा कि वो आदमी कौन था, अमित ने घबराते हुए कहा, कौन था, लकी ने पूछा, सब लोग अमित के चहरे को बिना पल के छपकाये देखे जा रहे थे, वो मोहित राएजादा था, उसके पिता लाइन ग्रूप आफ कंपनीज के मालिक हैं और वो लाइन ग्रूप का आने वाला CEO है, लाइन ग्रूप, प्रीतम के उसे निकला, उसने अभी जो सुना था, उस पर विश्वासी नहीं कर पा रहा था वो, इसलिए चौंक कर उसने अपनी कानों को दो तीन बार खुजाया, भाई, लाइन ग्रूप तो दिली की दस सबसे बड़ी फर्मों में आता है ना, अरे यार, कुयल ने कितनी बड़ी गर्वित ने कहा, अचानक ही कमरे में बैठे सभी लोगों की नींद खुल गई थी, और उनके दिमाग की बत्तिया जलनी शुरू हो गई, लाकी देख पा रहा था कि गर्वित अभी भी बड़ बड़ाए जा रहा था, इसलिए उसने उसे शान्द करवाने के रहे कहा, हाँ लेकिन कोयल भी तो किसी बड़े परिवार की बेटी है ना भाई, भाई उसके पिता का एकाउंट अगर न्यू सिटी बैंक में है, तो वो भी तो पावरफुल होगी ना, लखी ने कहा, भाई उसके पापा की कोयल ग्रूप आफ कमपनी इस नाम से फर्म तो है, वो भी बहुत बड़ी है, लेकिन लाइन ग्रूप के आगे वो कुछ भी नहीं है यार, और मैंने तो ये भी सुना है कि लाइन ग्रूप और कोयल ग्रूप के बीच कुछ प्रोजेक्स पर पार्टनर्शिप चल रही थी, लाइन ग्रूप ने कोयल ग्रूप को कुछ काम दिलवाया वह था लेकिन अब इस जगड़े के बाद वहां से कोईल के पिता के पास एक लेटर आया है और अब वो कह रहे हैं कि उनकी सारी पार्टनर्शिप वो खब्म कर रहे हैं और ये भी कहा है कि आगे से वो कोई काम नहीं करेंगे ये सुनते ही न भाई कोईल के पापा सकते में आ गए बस ये ही समझ कि उन्हें हार्ट इटैक नहीं आया है वरना हमारे बीच नहीं होते वो आज अमित ने कहा लगी उसकी बात को सुनकर सोच में पड़ गया आखिरे सब में वो क्या कर सकता था फिलाल तो उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था लेकिन अभी उसके लिए कुछ न कुछ करना जरूरी था मारे गए भाई मारे गए गर्वित अभी भी अपने आप बड़ बड़ा रहा था उसके बोलने के बीच ये अमित का फोन बजने लगा सब लोग उसके फोन की घंटी की आवाद सुनते ही शान्त हो गए थे आखिर किसका था वो फोन कोयल की वज़े से इन तीनों के उपर क्या संकटाने वाला था और क्या लखी कोयल और अपने दोस्तों को इस मुसीबत से बाहर निकाल पाएगा हाई मैं आपका लखी तो अब क्या होगा क्या मेरी किस्मत बदलेगी या मुझे करना पड़ेगा और कोई सामना वैसे इस एपिसोड की शुरुवात में क्या हुआ और आगी क्या होगा इसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिंट कमेंट में दी गई लिंक को क्लिक करें और सुनिए इंस्टा मिलियनेर के फुल एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेंपर